नीती वच्चन 15 अध्या 31 से 33 तक जो जीवन दाई डांट कान लगा कर सुनता है वो बुद्धिमानों के संग टिकाना पाता है जो शिक्षा को सुनी अंसुनी करता वो अपने प्रान को तुछ जानता है परंतु जो डांट को सुनता वो बुद्धी प्राप्त करता है यहवा के भय मानने से शिक्षा प्राप्त होती है और महिमा से पहले नमरता आती है नीती वच्चन 16 अध्या 1 से 7 तक मन की युक्ती मनुष्य के वश में रहती है परंतु मुह से कहना यहवा की और से होता है मनुष्य का सारा चाल चलन अपनी दृष्टी में पवित्र टहरता है प इसने कामों को यहवा पर डाल दे इससे तेरी कलपनाय सिद्ध होगी यहवा ने सब वस्तुए विशेश उदेश्य के लिए बनाई है वरंदुष्ट को भी विपती भोगने के लिए बनाया है सब मन के घमंडियों से यहवा घृना करता है मैं दृड़ता से कहता हूँ ऐस लोग निर्दोशन ठहरेंगे अधरम का प्रायश्चित कृपा और सचाई से होता है और यहवा के भय मानने के द्वारा मनुष्य बुराई करने से बच जाते हैं जब किसी का चाल चलन यहवा को भावता है तब वो उसके शद्रों का भी उससे मेल कराता है प्रेरितो 19 अध पर दुश्टातमा ने उनको उतर दिया ईश्चित को मैं जानती हूं और पॉलस को भी पहचानती हूं पर उस मनुष्य ने जिसमें दुश्टातमा थी उन पर लपक कर और उन्हें वश्में लाकर उन पर ऐसा उपदर्व किया कि वे नंगे और घायल होकर उस घर से निकल ये बात इफसुस के रहने वाले सब यहोदी और यूनानी भी जान गए और उन सब पर भहचा गया और प्रबु इश्चु के नाम की बढ़ाई हुई जन्हों ने विश्वास किया था उन में से भोतेरों ने आकर अपने अपने कामों को मान लिया और प्रगट किया प्रबु का वच्चन बल पूर्वक फैलता और प्रबल होता गया जब ये बाते हो चुकी तो पॉल उसने आत्मा में ठाना कि मकी दुनिया और अखाया से होकर यरुशलें को जाओं और कहा वहां जाने के बाद मुझे रोम को भी देखना अवश्य है इसलिए अपनी सेवा करने वालों में से तिमुतियूस और इरास्थूस को मकी दुनिया भेज कर आप कुछ दिन आस्या में रह गया उस समय उस पंथ के विशे में बड़ा हुलड हुआ क्योंकि देमित्रियूस नाम का एक सुनार अर्तिमिस के चांदी के मंदिर बनवा कर कारिगरों को बहुत का इस काम से हमें कितना धन मलता है तुम देखते और सुनते हो कि केवल इफिसूस ही में नहीं वरन प्राइस सारे आस्या में यह कह कहकर इस पॉलूस ने बहुत से लोगों को समझाया और भरमाया भी है कि जो हाथ की कारिगरी है वे इश्वर नहीं इस से अब केवल इसी बात का ही ढर नहीं है कि हमारे इस दंदे की प्रतिष्टा जाती रहेगी वरन यह की महान देवी अरितिमिस का मंदिर तुछ समझा जाएगा और जिसे सारा आसिया और जगत पूझता है उसका महत्व भी जाता रहेगा वे यह सुनकर क्रोच से भर गए और चला चला कर कहने लग और एक साथ रंग शाला में दोड गए जब पॉलुस ने लोगों के पास बीतर जाना चाहा तो चेलों ने उसे जाने न दिया आसिया के हाकिमों से भी उसके कई मित्रों ने उसके पास कहला भेजा और विंटी की कि रंग शाला में जाकर जोकिम न उठाना वहां कोई कुछ चिलाता था और कोई कुछ क्योंकि सभा में बड़ी गड़बडी हो रही थी और बहुत से लोग तो यह जानते भी नहीं थे कि हम किसलिए इखटे हुए हैं तब उन्होंने सिकंदर को जिसे यहुदियों ने खड़ा किया था भीड में से आगे बढ़ाया सिकंदर हाथ से स हैं तब नगर के मंतरी ने लोगों को शांत करके कहा है इफसुस की लोगों कौन नहीं जानता की इफसो का नगर महान देवी अर्तिमिस के मंदिर और जियोज की और से गिरी हुई मूरती का टहलूा है अतहर जबकि इन बातों का खंडन ही नहीं हो सकता तो उशीत है कि तु शांत रहो और बिना सोचे विचारे कुछ न करो क्योंकि तुम इन मनुश्यों को लाए हो जो ना मंदीर के लूटने वाले हैं और ना हमारी देवी के नंदक है यदि देमित्रियूस और उसके साथ ही कारीगरों को किसी से विवाद हो तो कछरी खुली है और हाकिम भी है वे एक दूसरे पर नालिश करें परंचे दितम किसी और बात के विशे में कुछ पूछना चाहते हो तो नियत सभा में फैसला किया जाएगा क्योंकि आज के बलवे के कारण हम पर दोश लगाए जाने का डर है इसलिए कि इसका कोई कारण नहीं और हम इस भीड के इखटा होने का कोई उत्तर ना दे सकेंगी यह कहकर उसने सभा को विदा किया पहला राजाओ बाईस अध्याओ एक से त्रेपं तक तीन वर्ष तक अरामे और इसराइले बिना युद के रहे तीसरे वर्ष में यहुदा का राजा यहोशपात इसराइल के राजा के पास गया तब इसरा इसराम के राजा के हाथ से क्यों नहीं चीन लेते हैं और उसने यहोशपात से पूछा क्या तो मेरे संगिलात के रामोट से लड़ने के लिए जाएगा यहोशपात ने इसराइल के राजा को उत्तर दिया जैसा तू है वैसा मैं भी हूँ जैसी तेरी प्रजा है वैसी ही मे पिरे भी घोड़े हैं फिर यहोशपात ने इसराइल के राजा से कहा आज यहवा की इच्छा मालुम कर ले तब इसराइल के राजा ने नभीों को जो कोई चार सो पुरुश थे एकटा करके उनसे पूछा क्या मैं गिलाद के रामोच से युद्ध करने के लिए चढ़ाई कर या रुका रहूं उन्होंने उत्तर दिया चढ़ाई कर क्योंकि प्रभू उसको राजा के हाथ में कर देगा परन्तु यहोशपात ने पूछा क्या यहां यहवा का और भी कोई नभी नहीं है जिससे हम पूछ ले इसराइल के राजा ने यहोशपात से कहा हां यिमला का कहा राजा ऐसा ना कहे तब इसराइल के राजा ने एक हाकिम को बुलवा कर कहा यिमला के पुत्र मिकायाह को फूर्ती से ले आ इसराइल का राजा और यहोशपात अपने अपने राजवस्तर पहिने हुए शुमरोन के फाटक में एक खुले स्थान में अपने अपने सिहास यो कहता है इनसे तू अरामियों को मारते मारते नश्ट कर डालेगा और सब नबियों ने इसी आशय की भवशिवानी करके कहा गिलात के रामुत पर चढ़ाई कर और तू कृतार थोक्षियों की यहवा उससे राजा के हाथ में कर देगा जो दूत मिकाया को बुलाने गया था उसने उससे कहा सुन बवशिदत्ता एक मुह से राजा के विशे शुबवचन कहते हैं तो तेरी बाते उनकी सी हो तू भी शुबवचन कहना मिकाया ने कहा यहवा के जीवन की शपत जो कुछ यहवा मुझसे कहे वही मैं कहूंगा जब वो राजा के पास आया तब राजा उसे पूछा, हे मिकायह, क्या हम गिलात के रामुत से युद्ध करने के लिए चढ़ाई करे या रुके रहे, उसने उसको उतर दिया, हाँ चढ़ाई कर और तू, कृतार्थ हो, और यहवा उसको राजा के हाथ में कर दे, राजा ने उससे कहा, मुझे कितनी बार तुझे समान, पहाडों पर तीतर बितर देख पड़ा, और यहवा का यवचन आया, वे तो अनात है, अथे एव वे, अपने अपने घर, खुशल शेम से लोट जाए, तब इसराइल के राजा ने यहोशापात से कहा, क्या मैंने तुझसे न कहा था कि वो मेरे विशे, कल्यान की नह सेना दिखाई दी है, तब यहोवा ने पूछा, अहप को कौन ऐसा भैकाएगा कि वो गिलात के रामोत पर चढ़ाई करके खेता है, तब किसे ने कुछ और किसे ने कुछ कहा, अंत में एक आत्मा पास आकर यहोवा के समुक खड़ी हुई, और कहने लगी, मैं उसको पाय से, उसने कहा, मैं जाकर उसके सब भविश दक्ताओं में पैट कर उनसे जूट बलवाऊंगी, यहोवा ने कहा, तेरा उसको भैकाना सफल होगा, जाकर ऐसा ही कर, तो अब सुन, यहोवा ने तेरे इन सब भविश दक्ताओं के मुह में एक जूट बोलने वाली आत्मा पठाई है, और यहोवा ने तेरे विशेहानी के बात कही है, तब कनान के पुत्र सिद्कियाह ने मिकाया के निकट जा, उसके गाल पर थपड मार कर पूछा, यहोवा का आत्मा मुझे छोड़ कर तुझसे बाते करने को किधर गया, मिकायाह ने कहा, जिस दिन तु छिपने के लिए कोटरी से कोटरी में भागेगा, तब तुझे ग्यात होगा, तब इसराइल के राजा ने कहा, मिकायाह को नगर के हाकेम, आमोन और यहोवाश राचकुमार के पास ले जा, और उनसे कह, राजा यहो कहता है कि इसको बंदिग्रह में डालो, और जब तक मैं कुशल स आउन तब तक इसे दुख की रोटी और पानी दिया करो, और मिकायाह ने कहा, यदि तु कभी कुशल से लोटे तो, जान की होवा ने मेरे द्वारा नहीं कहा, फिर उसने कहा, हे लोगो, तुम सब के सब सुन लो, तब इसराइल के राजा और यहुदा के राजा यहोश पा पर युद शेत्र में गया, अराम के राजा ने तो अपने रथों के 32 प्रधानों को आग्या दी थी, न तो छोटे से लड़ो और न बड़े से केवल इसराइल के राजा से युद करो, अतहर जब रथों के प्रधानों ने यहोश पात को देखा तब कहा, निश्चे और वो इसराइल के राजा के जिलम और निचले वस्तर के बीच छेद कर लगा, तब उसने अपने सार्थी से कहा, मैं गायल हो गया हूँ, इसलिए भागडोर फेर कर मुझे सेना में से बाहर निकाल ले चल, और उस दिन युद बढ़ता गया, और राजा अपने रथ में औ पुकार हुई, हर एक अपने नगर और अपने देश को लोट जाए, तब राजा मर गया, तब शोमरोन को पहुंचाया गया, और शोमरोन में उसे मिटी दी गई, और यहावा के वचन के अनुसार जब उसका रथ शोमरोन के पोखरे में धोया गया, तब कुतों ने उसका ल काली राजाओं के इतिहास की पुस्थक में नहीं लिखा है, अतह आहाब अपने पुर्खाओं के संग सो गया, और उसका पुत्र अहजिया उसके स्थान पर राज्य करने लगा, इसरायल के राजा आहाब के चौथे वर्ष में आसा का पुत्र यहोशपात यहुदा पर रा कार से उसके पिता आसा की सी थी, अर्थाद जो यहुदा के दृष्टे में ठीक है, वही वो करता रहा और उससे कुछ न मुड़ा, तो भी उंचे स्थान ढाये न गए, प्रजा के लोग उंचे स्थानों पर उस समय भी बली किया करते थे और दूप भी जलाया करते थे, य यहुशपात ने इसराइल के राजा से मेल किया, यहुशपात के काम और जो वीर्था उसने दिखाई और जो जो लड़ाईयां की, यह सब क्या यहुदा के राजाओं के इतिहास की पुस्थक में नहीं लिखा है? पुर्ष गामियों में से जो उसके पिता आसा के दिनों मे रह गए थे उनको उसने देश में से नश्ट किया उस समय एदों में कोई राजा ना था एक नाया आप राजकाल का काम करता था फिर यहोशपात ने तर्शिश के जाज सोना लाने के लिए उपिर जाने को बनवा लिए परंतु वे एशियों नगेबेर में तूट गए यहोशपात अपने पुर्खाओं के संग सो गया और उसको उसके पुर्खाओं के साथ उसके मुल पुरुष दाउत के नगर में मिटी दे गए और उसका पुत्र यहोराम उसके स्थान पर राज्य करने लगा यहुदा के राजा यहुषपात के सत्रवे वर्ष में अहाब का पुत्र अहजियाह शोमरों में इसराइल पर राज़ करने लगा और दो वर्ष तक इसराइल पर राज़ करता रहा उसने वर्क किया जो यहवा की दृष्टे में बुरा था और उसकी चाल उसके माता पिता और नबात के पुत्र यारोबाम की सी थी जिसने इसराइल से पाप करवाया था जैसे उसका पिता बाल की उपासना और उसे दंडवत करने से इसराइल के परमेशर यहवा को करोदित कर वेसे ही अहजियाह भी करता रहा